यह साबुन आपके body और आपके face के color को निखारने का काम यह साबुन करता है और जैसे कि आपने देखा होगा कि या किसी के face यानि उनके चेरे पे dark sport की समस्या रहती है उसके बाद में उनके चेरे पे दाग धबे की समस्या रहता है तो उस समस्या को भी ठीक करने का काम करता है इसका डोज क्या होता है, इसका side effect क्या होता है, इसको use कैसे करना होता है, इसके बारे में आज हम आपको आप इस वीडियो में हिंदी में जानकारी बताएंगे, यह साबुन आपके skin को गोरा और signing करने का काम करता है, यानि आपके skin पर यह चमक परदान करने का काम यह साबुन करता है और जैसे कि आपने देखा होगा अगर किसी के चेरे पर या फिर पिमपल्स हो जाता है या फिर हम कह सकते हैं एकिनिकी समस्या रहता है पिमपल्स और एकिनिकी समस्या ठीक हो जाता है उसके बाद में उसके इस्किन पर आपने देखा होगा वो दाग को जड़ से ठीक करने का काम करता है और ये साबुन क्या काम करता है डेमेज स्कीन यानि जो अगर किसी का जो तोचा है वो डेमेज हो जाता है तो उसे ये रिमूब करने का काम करता है और उसे ठीक करने का काम करता है जो स्कीन डेमेज हो जाता है यानि एक परकार से हम कह सकते हैं आपने देखा होगा कि अगर किसी के इसकीन यानी तोचा पर कभी कीडे में कोड़ा कोई बैठ जाता है उसकी वज़ा से आपने देखा होगा कि इसकीन पर फफोले पड़ जाते हैं वो ठीक तो हो जाता है लेकिन उसका जो निसान रहता है वो आपके इसकीन पर बलेक-बलेक सा कांटीन्यू बना रहता है तो उस साबुन जड़ से ठीक करने का काम करता है और भी इसकीन से related बहुत सारी दिक्कत बहुत सारी साबुनों में डाक्टर के दोरा इसकीन से related तो उस समस्या को भी ये जो साबून है ये ठीक करता है और जैसे कि हमने आपको बताई दिया है ये एकनिक और पिंपल्स की जो दाग धब्बे की समस्या रहता है एकनिक और पिंपल्स की समस्या जब ठीक हो जाता है उसके बाद में जो इसकीन पर दाग धब्बे क समस्या रहता है उसे भी ये ठीक करने का काम करता है यानि एक परकार से हम कह सकते हैं दाग धब्बे की अगर समस्या रहता है तो उसे ये जड़ से रिमूब करने का काम करता है ये साबुन आपके स्कीन को गोरा करता है साइनिंग करता है खुबसूरत और सुद्दर और अच्छा आपके स्कीन को बनाता है यानि स्कीन पर अगर किसी भी परकार का दाग धबे की समस्या रहता है तो इन सारी समस्याओं को ठीक करने का काम ये साबून करता है चलिए अब हम आपको बताते हैं ये साबून आपको अपने स्किन पर apply कैसे करना होता है ये साबुन आप दिन में दो से तीं बार आप अपने स्किन पर apply कर सकते है जैसे आप पहले जो साबुन यूझज करतेración थे ठीक उसी परकार से ये साबुन आपको use करना होता है चलिए हम आपको इस साबुन के side effect के बारे में बताते हैं, इस साबुन का क्या-क्या side effect देखा गया है, जैसे कि इस साबुन का कोई भी खास side effect नहीं देखा गया है, बाट अगर ये साबुन लगाने के बाद में, अगर आपके skin पर redness की समस्या आ जाए, खुजली के जैसा होन लगे, तो ये साबुन है, जो आप तुरंट बंद कर दें, और अपने doctor या pharmacist से तुरंट संपरक करें, इसके अलावा, यद आपके skin पर और कोई दिक्कत, और कोई समस्या है, या फिर skin से related किसी परकार की समस्या है, तो एक बार अपने doctor या pharmacist के पास आप जाए, आप अप अपनी दिक्कत परे सारी बताएं, उसके बाद में कोई भी medicine, कोई भी soap, कोई भी करीम उप्योग करें, कभी भी आप कोई भी medicine, कोई भी soap, कोई भी करीम खुद से उप्योग ना करें